नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr. Arun Bhanot है और मैं Manipal Hospital Gurugram में एक स्पाइन स्पेशलिस्ट के तौर पर काम कर रहा हूँ। आज के इस संदेश में हम आने वाली 15 अक्टूबर, जिसे कि World Spine Day के तौर पर भी मनाया जाता है, के उपलक्ष्य में हम रीढ़ की हड्डी के संबंधित उसकी हेल्थ और उसकी आ, सही आ, सेहत को बनाए रखने के लिए आपसे ये वार्तालाप या आपसे एक ये संदेश दे रहे हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि आजकल का जो युग है वो टेक्नोलॉजी ड्रिवन युग है। इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आ, मशीनों के माध्यम से हम करते हैं, जिनको कि पहले हम हाथ से या अपने शरीर की मेहनत से करते थे। छोटा सा सामान लाना होता था तो कई बार मार्केट जाके चलते हुए जाना होता था, कुछ थोड़ा बहुत बाहर उठा के भी लाते थे। पर आज की डेट में आपने देखा होगा कि सब कुछ होम डिलीवरी होता है, तो कितनी सारी चीज़ें जो आपकी इनएडवर्टेंट या ऑटोमेटिक एक्सरसाइज होती थी वो अब काफ़ी कम हो गई है। इसी तरह बच्चे भी जो कभी साइकिल से स्कूल जाते थे, कभी पैदल चल के स्कूल जाते थे, या तो वो ऑनलाइन ज़्यादा पढ़ लेते हैं या उनको आने जाने की सुविधा बसों में, गाड़ियों में या हम अपने प्राइवेट व्हीकल्स में लेके जाते हैं। इस सब से हमारे जो शरीर को व्यायाम करने की आदत थी, जिससे कि शरीर की हड्डियां और मांसपेशियां उस लोड को उठाने में जो मजबूत होती थी, उनके ऊपर वो लोड मिल, मिलता नहीं और इस वजह से वो उतनी स्ट्रांग रह नहीं पाती। इस और साथ के साथ जैसे बहुत सारा जो काम है कंप्यूटर्स और मोबाइल्स के ऊपर ही हो जाता है, जिसकी वजह से बूढ़े से लेके जवान सब लोग अपने gadgets के ऊपर बिज़ी रहते हैं। हमने अपने परिवारों में देखा होगा कि ज़्यादातर लोग अपना समय या तो मोबाइल या अपने टैब या लैपटॉप पे व्यतीत करते हैं, जिसकी वजह से उनका बैठने का पोस्चर, जो एर्गोनॉमिक्स हैं, बॉडी को मेंटेन करने की स्थिति, वो भी बिगड़ते जा रहे हैं। इन सब चीज़ों के जो इन सब चीज़ों का जो कलेक्टिव नेगेटिव इन्फ्लुएंस है वो बॉडी के ऊपर इस तरह से दिखता है कि स्पाइन की समस्याएं या रीढ़ की हड्डी की समस्याओं का एक सैलाब सा आना शुरू हो गया है, even in young people. So अभी हम देखते हैं कि हमारी ओपीडी में कई बार 20-22 साल के ही जवान लड़के लड़कियां सीवियर पीठ, सीवियर बैक पेन या लेग पेन के साथ आते हैं, जिसे हम शियाटिका बोलते हैं। इन सब चीज़ों से वो ग्रसित रहने शुरू हो गए हैं। तो आज हम आपको ये संदेश देना चाहते हैं कि जहाँ भी संभव हो आप अपने gadgets का इस्तेमाल तो बंद नहीं किया जा सकता, पर उनको जहाँ ज़रूरी हो वहाँ अवश्य इस्तेमाल करें, पर जहाँ आप उनके बिना काम चला सकते हैं वहाँ पे उनको टेबल पे रखें और जहाँ संभव हो physical activity के साथ अपनी शरीर को थोड़ा व्यायाम करने का आदी बनाएं, जिससे कि आप पीठ की समस्याएं जैसे कि सर्वाइकल होना, स्लिप डिस्क होना, लो बैक एक की समस्या, शियाटिका, इन सब से बच सकें। और अगर कभी गॉड फॉरबिड ऐसी कोई परिस्थिति आती है तो अपने पास के स्पाइन स्पेशलिस्ट या कोई अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट से सलाह लेके रीढ़ की हड्डी के और सर्वाइकल के जो एक्सरसाइजेज हैं, जो व्यायाम हैं, उनको सीख के उनको नियम से करें। धन्यवाद।